जिनकी गर्दन में स्टिफनेस रहती है, जो अपना पढ़ाई में लगे रहते हैं या लैपटॉप जॉब्स हैं, इवन दो जिनको सर्वाइकल है, या जो हमें बोलते हैं कि हमारी नेक में एक स्टिफनेस फील हो रही है, हमारे इस एरिया में ये अपर ट्रैप्स टाइट ही रहते हैं, जिनकी गर्दन को मूव करने में भी दिक्कत होती है, वो घर पे बैठे कैसे ठीक की जा सकती है। हमारे नेक में पेन आता है, ये जो मसल है हमारे को रोटेशन के लिए काम आती है, हमारी गर्दन को घूमने के लिए, ऐसे मूवमेंट करने के लिए, ऐसे मूवमेंट करने के लिए जो नेक की मसल्स हैं उसमें ये मसल का सबसे बड़ा रोल होता है। जब इसमें स्पाज्म आ जाए, कई लोग गलत तरीके से सोते हैं रात को, इस तरह ना सोने की बजाय सबसे बेस्ट पोजीशन सोने की ये होती है। कई लोग इस तरह ऐसे बाहर निकालकर रात को सोने से आपकी गर्दन में दर्द, इस तरह कंटिन्यू इसी पोजीशन में सोने से आपकी ये जो मांसपेशियां हैं गर्दन की टाइट रहती हैं, जिससे मॉर्निंग में स्टिफनेस हो जाती है आपकी गर्दन में। सबसे बुरा तरीका सोने का ये, इससे क्या होता है कि आपकी जो गर्दन की मांसपेशियां हैं, शोल्डर की मांसपेशियां हैं, उसमें स्पाज्म आ जाता है और टाइटनेस आ जाती है। ये तरीका सोने का बंद करें और कुछ एक्सरसाइजेज मैं आपको बताऊंगी जिससे आपकी जो गर्दन अकड़ जाती है सुबह उठने पे, वो घर पे बैठे कैसे ठीक की जा सकती है। सबसे पहली एक्सरसाइज, आपने अपनी दो उंगलियों को लेना है, गर्दन के इस हिस्से पे रखेंगे। ये ऑक्सीपिटल मसल जो है यहाँ पे इस जगह पे आपको अपनी दोनों फिंगर्स को रखना है और गर्दन फ्रंट से इस तरह नाक की सीध पे बिल्कुल सीधे देखते हुए अब अपनी चिन को अंदर की तरफ टक करना है। इस तरह पुश, हाथों से आगे की तरफ पुश करेंगे और चिन से अपनी गर्दन को पीछे की तरफ पुश करते हुए ये कुछ सेकंड का होल्ड करेंगे। पांच पांच सेकंड का होल्ड करके तीन सेट करेंगे। पांच सेकंड का होल्ड जैसे one two three four five, five second hold करके ऐसे तीन सेट करेंगे हम। इसके बाद दूसरी एक्सरसाइज क्या होगी, आपको क्या करना है, उसी जगह पर हाथ रखकर दोबारा से अपनी हल्की सी गर्दन को इस तरह झुकाते हुए, चिन को अंदर टक करते हुए और नीचे की तरफ देखेंगे और प्रेशर पेन फील करेंगे। इसको भी पांच सेकंड के लिए होल्ड करेंगे, पांच सेकंड के लिए होल्ड करके तीन सेट करेंगे। इसके बाद आपकी तीसरी एक्सरसाइज होगी जिसमें आपको अपनी गर्दन को हल्का सा इस तरह घुमाकर नीचे की तरफ देखते हुए इस तरह घुमाएंगे। आप देखेंगे ये वाली मसल जो है कितनी पंप्ड अप हो गई है, इसमें एक स्ट्रेच फील होगा, इस मसल में स्ट्रेच फील होगा। इस स्ट्रेच को फील करेंगे, फिर 10 टू 15 सेकेंड होल्ड करके दो सेट करेंगे। इसी तरह इसको किस तरह करना है आप ध्यान से देखेंगे। आप अपनी गर्दन को हल्का सा यहाँ लेके जाएंगे और चिन को नीचे रखते हुए नीचे करेंगे, फिर उसके बाद अपनी गर्दन को इस तरह रोटेट करेंगे और ये देखें आप यहाँ पे एक स्ट्रेच महसूस होगा आपको। जितनी भी एक्सरसाइज बता रही हूँ ये सब एक्सरसाइज आपको दोनों साइड पे करनी है और दो दो सेट करने हैं सबके। सबसे इंपॉर्टेंट अब ये एक्सरसाइज है, इसमें भी आपको 45 डिग्री पे अपने गर्दन को रखना है। ये वाला हाथ इस तरह आप पीछे लेके जाएंगे और गर्दन को नीचे की तरफ खींचेंगे। चिन को नीचे करते हुए गर्दन को नीचे की तरफ जब खींचेंगे तो इस एरिया में आपको स्ट्रेच फील होगा। अगर आपको इस एरिया में स्ट्रेच फील नहीं हो रहा इतने हिस्से में, तो आप समझ जाना कि आपने गलत पोजीशन पे अपनी गर्दन की है। अब गलती लोग क्या करते हैं मैं बताती हूँ आपको। जैसे कि हम इसको इस तरह लेके जाके नीचे ले जाने के लिए पेशेंट को कहते हैं, तो पेशेंट क्या करते हैं, अपनी गर्दन को इस तरह कर लेते हैं, कान को टेढ़ा कर देते हैं। इस तरह नहीं करना है आपको, इस तरह रखकर पहले नॉर्मल आप गर्दन को, ये सीधी है, सीधी से हल्का सा इतनी डिग्री जाएंगे, बिल्कुल शोल्डर के पास नहीं जाना है, थोड़ा सा जाएंगे, चिन डाउन करेगा पेशेंट। चिन डाउन जब करेगा तब आपने ध्यान देना है कि वो इस तरह मोड़े ना, सिर्फ चिन डाउन नीचे करके जिस हाथ, जिस साइड पे गर्दन गई है उसी हाथ को यूज करते हुए पीछे लेके आएंगे और इसको यहाँ से नीचे की तरफ पुल करेंगे। नीचे की पुल करते हुए ये साइड पे स्ट्रेच फील होगा और ये वाले हाथ को पेशेंट को कहना है यहाँ से होल्ड रखें, जिससे ये स्ट्रेच का लेवल और बढ़ जाएगा। लास्ट एंड फाइनल एक्सरसाइज, इसमें आपको क्या करना है, इसमें अपने कान को इस तरह टच करेंगे गर्दन से, शोल्डर ऊपर नहीं आएगा। यही वाली बाजू से जिस साइड गर्दन गई है यहीं से कान के ऊपर से इसको खींचा जाएगा। यहाँ पे अपर ट्रैप पे स्ट्रेच फील होगा। इसमें भी क्या कर सकते हैं आप, स्ट्रेच को बढ़ाने के लिए नीचे से होल्ड कर सकते हैं, या फिर अगर आप किसी और फिजियोथेरेपिस्ट या किसी भी डॉक्टर के पास हैं या किसी भी सुपर स्पेशलिस्ट के पास गए हैं, अगर वो आपके पास खड़ा है तो वो क्या कर सकते हैं, इस जगह को होल्ड करके और पेशेंट को हल्का सा पुश डाउन दे सकते हैं। इसको भी 10 टू 15 सेकेंड होल्ड कर कर तीन सेट करेंगे। सेम वे दूसरी साइड से करेंगे, गर्दन को नीचे ले जाकर इसका स्ट्रेच इस साइड पे नजर आना चाहिए। यहाँ पे अगर आपको इस एरिया में स्ट्रेच नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो आप ये स्ट्रेच नहीं करेंगे, ठीक है। ये बेस्ट एक्सरसाइजेज हैं गर्दन के लिए जिनकी गर्दन में स्टिफनेस रहती है। इवन दो जो अपना पढ़ाई में लगे रहते हैं या लैपटॉप जॉब्स हैं, सिटिंग जॉब्स हैं, इवन दो जिनको सर्वाइकल है या जो हमें बोलते हैं कि हमारी नेक में एक स्टिफनेस फील हो रही है, हमारे इस एरिया में ये अपर ट्रैप्स टाइट ही रहते हैं, उनके लिए भी ये एक्सरसाइज बेस्ट है। जिनकी गर्दन को मूव करने में भी दिक्कत होती है उनके लिए भी बेस्ट है। पर ये वो लोग ट्राई नहीं करेंगे जैसे कि आज मेरे को सुबह मैं उठी, रात को सोने के बाद सुबह उठने पर मेरी गर्दन जाम है, उन लोगों के लिए ये एक्सरसाइज नहीं है। ये एक्सरसाइज वो तीसरे या चौथे दिन कर सकते हैं सो that कि वो मसल खुल जाए। पर सेम डे आप नहीं करेंगे, आपकी पेन बढ़ जाएगी। जिनकी रात को गर्दन जकड़ी गई है, सुबह में दिन में बिल्कुल ठीक थे और रात में उनकी जब गर्दन ऐसे जकड़ गई है, स्टिफनेस आ गई है, उनके लिए बेस्ट इलाज है आइसिंग। 8 टू 10 मिनट्स आप आइसिंग करेंगे और उसके बाद आप एक घंटे बाद गर्म सेक करें। दिन में 3-4 बार ये आप करें, आपकी गर्दन बिल्कुल ठीक हो जाएंगी और उसके दूसरे या तीसरे दिन आप ये सेम एक्सरसाइजेस करेंगे। Thank you so much. I am doctor Kaur. हमसे कांटेक्ट करने के लिए आपको karnalplus को कांटेक्ट करना पड़ेगा। हमारा क्लिनिक दिल्ली में है। Thank you so much. गर्दन से रिलेटेड, सर्वाइकल से रिलेटेड, स्पाइन से रिलेटेड कोई भी इशू हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।